नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका upsc adda247 पे। हम आज कुछ बहुत ही शानदार जो न्यूज़ है उसे डिस्कस करने की कोशिश करेंगे, जो भारत की नेवी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज़ आप मान सकते हैं। और इस न्यूज़ में हम डिस्कस करेंगे कि आज के दिन क्यों कहीं ना कहीं indian navy के लिए ये जो दिन है आज 17 मई, ये काफ़ी ख़ास जो है वो बन चुका है। यहाँ पर मेजर जो बूस्ट है वो मिला है indian navy को। आज के दिन दो Made In India indigenous जो युद्धपोत है, जो वारशिप है, वो लॉन्च किए गए हैं डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह जी के द्वारा। यहाँ पर आप न्यूज़ भी देख सकते हैं, Rajnath Singh launches India made warships INS Surat and INS Udaygiri in Mumbai. तो काफ़ी बड़ी न्यूज़ है, इसे हम अच्छे से कवर करने की कोशिश करेंगे। इसे प्रस्तुत करता हूं मैं, मेरा नाम है सौरभ स्वामी। आगे बढ़ने से पहले एक काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आपको ज़रूर देना चाहूँगा। यदि आप यूपीएससी की तैयारी करना चाहते हैं या फिर आप कॉलेज स्टूडेंट हैं तो आज ही आप एक काम कीजिए, अपने मोबाइल में adda247 का जो मोबाइल एप्लीकेशन है उसे डाउनलोड कीजिए और यूपीएससी का वर्टिकल सेलेक्ट कीजिए, जहां पर आपको मिलेगा यूपीएससी सीएससी का महापैक। बाइलिंगुअल कोर्स है जो 12 महीने की पूरी वैलिडिटी के साथ में मिलता है, जहां पे आपको live classes, video course, test series और ई बुक्स सब कुछ मिलेगी। और ये जो कोर्स है, ये कोर्स जो है आपको बेसिक से लेकर मेंस तक की जो तैयारी है पूरी करवाएगा और आप जो कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी है वो इस कोर्स से ले सकते हैं। तो यदि आप यूपीएससी की फाउंडेशन से तैयारी करना चाहते हैं तो आज ही ये जो यूपीएससी सीएससी का जो महापैक है उसे एनरोल कीजिए। बहुत से ऑफर्स चलते हैं, बहुत से कोड अवेलेबल हैं, ज़रूर लगाइए और पूरा पूरा फ़ायदा उठाइए। मिनिमल प्राइस में ये जो कोर्स है वो लॉन्च किया गया है, जिसमें आपको 12 महीने की पूरी वैलिडिटी मिलती है। तो एक साल के अंदर अंदर वैसे भी यूपीएससी की पूरी तैयारी की जा सकती है यदि आप अच्छे से समझदारी के साथ में और स्मार्ट वर्क के साथ में काम करते हैं तो। तो आप आज ही के दिन ये जो यूपीएससी सीएससी का महापैक है उसे एनरोल कीजिए। काफ़ी शानदार जो कोर्स है वो आपकी तैयारी के लिए बनाया गया है। चलिए हम हमारे टॉपिक के ऊपर आते हैं। देखिए, देश के रक्षा मंत्री राजनाथ देश के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने भारतीय नौसेना के दो युद्धपोतों को लॉन्च किया है, आईएनएस सूरत और आईएनएस उदयगिरी। ये मझगांव डॉक लिमिटेड मुंबई से नौसेना में शामिल हुए हैं। देखिए, ये जो मौका है, यहाँ पर आप ट्वीट भी देख सकते हैं इनका, attend the launch ceremony of two indigenous frontline warship Surat और उदयगिरी। ये मुंबई में आज इन्होंने लॉन्च किया है और इन्होंने इस बारे में जो पूरा ट्वीट है वो भी किया है। आप इमेजेस जो है वो देख सकते हैं।
और देखिए, ये जो अपॉर्चुनिटी है वो indian navy के लिए काफ़ी ज़्यादा ख़ास आप मान सकते हैं, क्योंकि ये दोनों युद्धपोत पूरी तरह से स्वदेशी है। Made in india जो एक कहीं ना कहीं हम सोच अपने दिमाग में रखते हैं उसको अब और भी ज़्यादा बढ़ावा मिलने लगा है, ये हमें समझना होगा। और स्पेसिफिकली डिफेंस सेक्टर में, डिफेंस सेक्टर में हमें वैसे भी जो कुछ डेवलप कंट्रीज़ हैं और भी ज़्यादा जैसे रशिया और भी जैसे यूएसए, इनके ऊपर डिपेंड रहना पड़ता था किसी ज़माने में। लेकिन जब से ये जो थिंकिंग है, जो एक पाथ हमने बनाया है Made in India का, तब से हमें डिफेंस सेक्टर में वास्तव में काफ़ी ज़्यादा मदद मिली है और डीआरडीओ ने हमारा पूरा जो कहीं ना कहीं हेल्प है उसमें किया है। क्योंकि यदि हम तीनों सेक्टर में बात करते हैं तो Made in India को डिफेंस सेक्टर में मजबूत करने की जो पूरा श्रेय जो जाता है वो डीआरडीओ को जाता है। लेकिन अब नेवी में जो वारशिप है वो भी Made in India होने लगी है, जो कहीं ना कहीं वास्तव में काफ़ी बड़ी बात है। देखिए, आईएनएस सूरत प्रोजेक्ट 15B का एक कहीं ना कहीं डिस्ट्रॉयर है, विध्वंसक जिसे हम बोलते हैं, और आईएनएस उदयगिरी जो है वो प्रोजेक्ट 17A का फ्रिगेट है। देखिए, इनमें लगे अधिकांश उपकरण देश के ही विभिन्न लघु एवं मध्यम उद्योगों, जिसे हम एमएसएमई बोलते हैं, से खरीदे गए हैं, ताकि जो आत्मनिर्भर भारत अभियान योजना जो हमने बनाई है, जो सोच हमने बनाई है आत्मनिर्भर भारत की, उसे और भी ज़्यादा बढ़ावा दिया जा सके। और ये वास्तव में काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। एमएसएमई सेक्टर में बनने वाले जो प्रोडक्ट हैं, अब यदि वो डिफेंस सेक्टर में भी आने लगेंगे तो ये वास्तव में एक आप बहुत ही अच्छा इम्प्लीमेंटेशन मान सकते हैं एमएसएमई सेक्टर का भी। और जो वारशिप जो होते हैं वो दरअसल केवल युद्ध के लिए बनाए जाते हैं। आगे आने वाले समय में कहीं ना कहीं वारशिप की जो भूमिका है काफ़ी ज़्यादा बढ़ने वाली है, क्योंकि कई लोगों की थिंकिंग ये भी है इस मामले में कि आगे आने वाले कुछ रिसर्चर्स का ये कहना है कि वाटर के लिए भी वार होने लग सकते हैं आगे आने वाले भविष्य में। और इवन यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये 2018 का आर्टिकल है शायद, Indian Navy to get 56 new warships in next 10 years including third aircraft carrier. ये 2018 का ही आर्टिकल है। इसमें आप देख सकते हैं कि वारशिप को लेके india कितना ज़्यादा सीरियस है। और रिसेंटली जब से ये रशिया यूक्रेन वार चला है तब से आपने वारशिप का जो नाम है न्यूज़ में काफ़ी ज़्यादा सुना भी होगा, क्योंकि वारशिप जो है वास्तव में किसी भी देश के लिए काफ़ी ज़रूरी हिस्सा आप मान सकते हैं उसके डिफेंस, उसके स्पेसिफिकली नेवी सेक्टर का। यहाँ पे आप देख सकते हैं यूक्रेन ने हाल ही में कुछ दिनों पहले रशिया का जो मॉस्कवा जो वारशिप है उसे डिस्ट्रॉय कर दिया था। उसके बाद में बहुत ज़्यादा चर्चित ये जो न्यूज़ है वो बन गई थी। कहा जा रहा था कि ये वर्ल्ड वार थ्री का इंडिकेशन है और मतलब रशिया का इसका रशिया का इसके ऊपर बहुत बड़ा इफेक्ट भी हुआ था। पुतिन ने या फिर ये जो रशिया के जो इंडिविजुअल्स हैं जो प्रेजेंट टाइम पे अटैक कर रहे हैं यूक्रेन के अंदर, इन्होंने खार्किव के अंदर, मोस्तोपोल के अंदर और भी कई जगह जो है फास्फोरस बम बरसाए और एक तरह से इस पूरी जो न्यूज़ है उसे काफ़ी ज़्यादा सीरियसली लिया गया था। तो इवन आप ये समझ सकते हैं कि वारशिप की जो भूमिका है वो किसी भी देश के नेवी सेक्टर में, स्पेसिफिकली डिफेंस सेक्टर में काफ़ी ज़्यादा अहम होती जा रही है। अब ऐसे में यदि भारत Made In India जो वारशिप्स है उसे लॉन्च करता है तो ये भारत की नेवी के लिए और पूरे भारत के लिए वास्तव में काफ़ी बड़ी बात है। हम यहाँ पर इंडिविजुअली जो दोनों वारशिप हैं इनकी बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं आईएनएस सूरत की। देखिए, आईएनएस सूरत जो है भारतीय नौसेना के प्रोजेक्ट 15B की अगली पीढ़ी का स्टील्थ गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर है। प्रोजेक्ट 15B का पहला युद्धपोत जो है वो आईएनएस विशाखापट्टनम जो है वो पिछले साल भारतीय नौसेना में शामिल किया गया था, जबकि शेष दो युद्धपोत है, एक है आईएनएस मोरमुगाओ और दूसरे हैं आईएनएस इम्फाल। ये जो है इनका परीक्षण जो है प्रेजेंट टाइम पे चल रहा है। तो ये दो आईएनएस भी शामिल होने वाले हैं भारत की indian navy के अंदर, जो कि वास्तव में काफ़ी बड़ी बात है। और गुजरात की जो व्यावसायिक राजधानी है सूरत, उसके नाम पर इसका नाम आईएनएस सूरत रखा गया है। ये एक फ्रंटलाइन वारशिप है जो गाइडेड मिसाइलों से लैस है। और वारशिप 15A यानी कोलकाता क्लास डिस्ट्रॉयर वारशिप की तुलना में एक बड़ा मेकओवर है। यह निर्माण जो है ब्लॉक मेथड से किया गया है, मतलब ब्लॉक कंस्ट्रक्शन मेथड से इसको निर्मित किया गया है। और इसके फीचर्स की भी हम कुछ बात करेंगे यहाँ पे। तो देखिए, ये रडार को भी चकमा दे सकता है ऐसा कहा जाता है, तो ये काफ़ी बड़ी बात है। इसका वजन चौहत्तर सौ टन है और इसकी लंबाई एक सौ तिरसठ मीटर है। ये डिस्ट्रॉयड 56 किलोमीटर पर हावर की रफ्तार से दौड़ सकता है और इस वारशिप पर एक बार में चार इंटरसेप्टर बोट के साथ 50 अधिकारी और 250 जवान जो है वो रह सकते हैं या रुक सकते हैं। यह लगभग 45 दिनों तक समुद्र में रह सकता है और एक बार में चौहत्तर सौ किलोमीटर की जो यात्रा है वो पूरी कर सकता है। इसमें आधुनिक मिसाइल जैसे ब्रह्मोस, पनडुब्बी रोधी जो रॉकेट लॉन्चर है और कई आधुनिक हथियार जो है वो फिट किए जा सकते हैं। तो आईएनएस सूरत की जो भूमिका है आज के दिन काफ़ी ज़्यादा अहम है, स्पेसिफिकली indian navy के लिए। अब हम थोड़ी सी बात करेंगे आईएनएस उदयगिरी की भी, क्योंकि दोनों को समझना जरूरी है। तो देखिए, उदयगिरी भी जो है वो इंडिजीनियस प्रोडक्ट है। ये भारतीय नौसेना के प्रोजेक्ट 17A का तीसरा युद्धपोत है। यह युद्धपोत आधुनिक सुविधाओं और हथियारों से भी लैस है। यह युद्धपोत जो है वो सेंसर प्लेटफॉर्म मैनेजमेंट सिस्टम और आधुनिक हथियारों से काफ़ी ज़्यादा परिपूर्ण है और नेवी के इस प्रोजेक्ट के तहत भारत में ही सात फ्रिगेट बनाए जाने हैं। वो वो आगे आने वाले अपडेट में हमें ज़रूर पता लगेगा कुछ आने वाले सालों में। और आंध्र प्रदेश की पर्वत श्रृंखला के नाम पर इस युद्धपोत का नाम आईएनएस उदयगिरी जो है वो रखा गया है। जो उदयगिरी की पहाड़ियाँ हैं वो हमें आंध्र प्रदेश में देखने को मिलती है। तो उदयगिरी के अंदर भी जो सिस्टम है वो काफ़ी ज़्यादा हाईली क्वालिफाइड है और आईएनएस सूरत और आईएनएस उदयगिरी जो आज indian navy में शामिल किए गए हैं, दो, जो दो वारशिप हैं, उनकी तर्ज के ऊपर हमें आने वाले पाँच सालों के अंदर और भी लगभग 10 से 15 जो नए वारशिप हैं वो देखने को मिलेंगे, जो भारत की नेवी को, भारत के नेवी मैनेजमेंट को और भारत की इस नेवी की जो ताकत है उसे और भी ज़्यादा मजबूत करेंगे आगे आने वाले भविष्य के लिए। तो खैर ये था इस वीडियो में, आपको ज़रूर कुछ नया जानने को मिला होगा। इसी तरह के इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ हम मिलते रहेंगे। धन्यवाद।